Welcome to Intelligentsia Institute. Intelligentsia Institute के चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। चलिए शुरू करते हैं। तो आज जो है कवर करेंगे आधुनिक भारत में शिक्षा का विकास, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। भारत में अंग्रेजों ने प्रथम मदरसा स्थापित किया तो कहाँ स्थापित किए थे? कलकत्ता में, ठीक है। एशियाई एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक थे तो सर विलियम जोन्स थे। वाराणसी में प्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना की थी तो किसने किया था? तो इनका नाम था जोनाथन डंकन, ठीक। दादा भाई नौरोजी, माइकल मधुसूदन दत्त, राजा मान रो राजा राम मोहन राय तथा विवेकानंद में से वह जिन्हें पेरिस की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता प्रदान किया गया था तो इनका नाम था माइकल मधुसूदन दत्त, ठीक है। इनका नाम था माइकल मधुसूदन दत्त था, ठीक है। सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया तो चार्ल्स विल्किंस, ठीक है, चार्ल्स विल्किंस ने जो है अनुवाद किया, ठीक। आगे नेक्स्ट, हम्म। कालिदास की कालिदास की प्रसिद्ध प्रसिद्ध रचना शकुंतला की पहली बार अंग्रेजी में अनुवाद किया गया तो सर विलियम जोन्स ने किया, ठीक है। स्वतंत्र स्वतंत्रता पूर्व अवधि में ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में आधुनिक शिक्षा के प्रसार का मुख्य उद्देश्य था तो छोटे प्रशासनिक पदों पर नियुक्ति हेतु शिक्षित भारतीयों की आवश्यकता, ठीक। ब्रिटिश भारत के जिस अधिनियम ने सबसे पहली जिस अधिनियम ने सबसे पहली बार भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए थे तो ये अधिनियम था चार्टर अधिनियम 1813, ठीक है। हम्म। आगे देखते हैं। चार्ल्स वुड चार्ल्स वुड का आदेश पत्र संबंधित है तो शिक्षा से, ठीक है। हिंदी का पहला समाचार पत्र उदंत मार्तंड 30 मई 1826 में जो है प्रकाशित हुआ था और कलकत्ता से प्रकाशित हुआ, ठीक, उदंत मार्तंड, ठीक है। हंटर कमीशन की रिपोर्ट में विशेष जोर दिया गया तो प्रशासनिक शिक्षा के सुधार एवं विकास पर। नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की स्थापना हुई तो 15 अगस्त 1906 को। सेडलर आयोग संबंधित है तो किससे है? शिक्षा से है, ठीक है। हाँ, अब आगे देखते हैं। शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सेडलर विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना आयोग नियुक्त किया, ठीक है। तो ये 1917 में जो है, ठीक है। शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैडलर विश्वविद्यालय आयोग नियुक्त किया तो 1917 में, ठीक। लॉर्ड मैकाले संबंधित हैं तो अंग्रेजी शिक्षा से इनका संबंध है।
भारत के औपनिवेशिक काल में अधोमुखी न्यसंदन सिद्धांत संबंधित है तो शिक्षा क्षेत्र से। भारत की शैक्षणिक नीति में फिल्टरेशन थ्योरी प्रतिपादित थे तो किसने प्रतिपादित किया? तो लॉर्ड मैकाले ने। भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव कब रखा गया? तो 1835 में मैकाले के स्मरण पत्र में रखा गया था, ठीक है। हम्म, हम्म, आगे देखते हैं। हाँ, भारत में अंग्रेजी शिक्षा आरंभ की गई तो लॉर्ड विलियम कैनविडिस बेंटिक के शासनकाल में, ठीक है। भारत में प्रथम तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, मद्रास, बम्बई की स्थापना हुई तो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में, जिसके सतत प्रयत्नों से बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किया गया तो वो थे D K Karve, D K Karve. Deccan education society की स्थापना से संबंधित हैं तो इनका नाम है B G Tilak. Hindu college Calcutta, Delhi college, Mayo college तथा मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेजों में से में सर्वप्रथम स्थापना हुई थी तो किसका हुआ था? तो हिंदू कॉलेज कलकत्ता की, ठीक है, हिंदू कॉलेज कलकत्ता की स्थापना सबसे पहले हुआ। डेविड हेयर और अलेक्जेंडर डफ के साथ मिलकर जिसने कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना किया उनका नाम है राजा राम मोहन राय। बाल गंगाधर तिलक, स्वामी विवेकानंद, महात्मा गांधी तथा मदन मोहन मालवीय में से भारतीय विश्वविद्यालयों में धार्मिक शिक्षा के लिए प्रबल रूप से वकालत किए थे तो इनका नाम है मदन मोहन मालवीय। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया था तो लॉर्ड हार्डिंग ने। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय अलीगढ़, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी तथा इलाहाबाद विश्वविद्यालय में से सर्वप्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय घोषित किया गया था, ठीक है। तो ये घोषित किया गया था सबसे पहले बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी को, ठीक है। हम्म। आगे देखते हैं। अब हम देखते हैं आधुनिक भारत में प्रेस का विकास कैसे हुआ, ठीक है। तो भारत का पहला समाचार पत्र था तो Bengal Gazette, Wellesley, Hastings, John Adams तथा डलहौजी में से सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप सेंसरशिप लागू की थी तो वेलेजली ने वेलेजली ने जो है सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप लागू किए थे, ठीक है। 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट रद्द किया गया तो लॉर्ड रिपन के द्वारा, ठीक है। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट प्रवर्तन किया गया मतलब लागू किया गया लॉर्ड लिटन के द्वारा। वह गवर्नर जनरल जिसके समय भारतीय भाषा प्रेस अधिनियम समाप्त किया गया तो लॉर्ड रिपन के समय। हम्म।
पत्रकार के कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जेल जाने वाला प्रथम भारतीय था तो कौन था? बाल गंगाधर तिलक। ठीक, अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार शुरू किया था तो तारक तारकनाथ दास ने। फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार को प्रकाशित करते थे तो राजा राम मोहन राय। ठीक है, और इस अखबार का नाम था मिरातुल अखबार, और ये साप्ताहिक सप्ताह में जो है ये प्रकाशित होता था और भाषा इसका था फारसी। तो इतने पॉइंट्स याद रखना जरूरी है। राजा राम मोहन राय। 1880 के दशक में इंडियन मिरर अखबार प्रकाशन होता था कलकत्ता से। ठीक है, गदर, गदर पत्र का प्रथम अंक प्रकाशित हुआ तो उर्दू भाषा में। गदर पार्टी का पत्र गदर था, एक साप्ताहिक पत्र था। क्या पत्र था? एक साप्ताहिक था। ठीक है, हम्म। चलिए आगे देखते हैं। अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना की तो शिशिर कुमार घोष ने। लोक मान्य बाल गंगाधर तिलक ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की सेवा के उद्देश्य से जो समाचार पत्र प्रारंभ किए थे वह है केसरी। क्रांतिकारी काल की लोकप्रिय पत्रिकाएँ जो अनेक कारणों से कांग्रेस की आलोचना करती थी तो उसका नाम है बंगवासी, काल तथा केसरी। ठीक है, वह समाचार पत्र जिन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के काल में क्रांतिकारी आतंकवाद की वकालत की थी तो उसका नाम है संध्या, युगांतर तथा काल। सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र शुरू किया गया था तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने इसको शुरू किया था। ठीक है, आगे देखते हैं। New India, Leader, Young India, Free Press Journal अखबारों में से मुख्यतया उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक था तो लीडर था। द इंडियन ओपिनियन पत्र नहीं छापा था तो उर्दू भाषा में ये नहीं छापा गया था। ठीक है, इंडियन ओपिनियन पत्रिका के प्रथम संपादक थे तो इनका नाम था मनसुख लाल नंजर। ठीक है, एक साप्ताहिक के रूप में यंग इंडिया का शुरुआत किया गया था, होम रूल पार्टी ने किया था। भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र था तो हिंदू पैट्रियाट। ठीक, हम्म। नील नील आंदोलन का जमकर समर्थन करने वाले हिंदू पैट्रियाट के संपादक थे तो इनका नाम था हरिचंद मुखर्जी। अंग्रेजी साप्ताहिक वंदे मातरम के साथ अपने को संबद्ध किया तो अरविंद घोष ने। इंडियन नेशन, पंजाब केसरी, प्रभाकर तथा डान में से जिस अखबार का प्रकाशन पटना से होता था वह है इंडियन नेशन। स्वदेश वाहिनी के संपादक थे तो इनका नाम था के रामकृष्ण पिल्ले। अंग्रेजी पत्र इंडिपेंडेंट जुड़ा था तो मोतीलाल नेहरू से। ठीक है, हम्म।
अब सही सुमेलित है, इसको देखते हैं। तो एक तरफ है समाचार पत्र और एक तरफ है भाषा। तो भारत मित्र जो है हिंदी भाषा में था, राष्ट्रमत जो है मराठी भाषा में था, प्रजामित्र जो है गुजराती भाषा में था, नायक जो है बंगाली भाषा में था, दैनिक आज जो है तो इसका प्रकाशन जो है, प्रकाशन से जुड़े हैं शिव प्रसाद गुप्त, द लीडर से जुड़े हैं Madan Mohan Malviya, the National Herald इससे जुड़े हुए हैं जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, और द पायनियर से जुड़े हुए हैं जॉर्ज एलन, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, कानपुर से प्रकाशित जिस समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पाथिक ने बिजोलिया आंदोलन को समूचे भारत में चर्चा का विषय बना दिया वह था प्रताप, ठीक है, वह प्रताप था। इस समाचार पत्र का नाम था प्रताप, ठीक। हरिजन के प्रारंभकर्ता थे तो ये थे महात्मा गांधी, ठीक है। हम्म। हम्म। आगे देखते हैं, महात्मा गांधी द्वारा शुरू किए गए एक साप्ताहिक पत्र हरिजन का प्रथम अंक 11 फरवरी 1933 को प्रकाशित किया गया था पूना से, ठीक है, और वर्तमान में इसे पुणे बोलते हैं। हाँ, मराठी पाक्षिक बहिष्कृत भारत आरंभ किया गया था तो भीमराव बी आर अंबेडकर के द्वारा, ठीक है। हम्म। Al Hilal, Comrade, the Indian Sociologist तथा जमींदार में से वह जर्नल जो अब्दुल कलाम आज़ाद द्वारा प्रकाशित है तो उसका नाम है अल हिलाल, ठीक। वर्ष 1920 में लाहौर से लाला लाजपत राय द्वारा जिस उर्दू समाचार पत्र को प्रारंभ किया गया वह है वंदे मातरम, ठीक। अब सही सुमेलित है, ठीक है, इसको देखते हैं। तो एक तरफ है सूची फर्स्ट और सूची सेकंड, एक तरफ है समाचार पत्र और दूसरा है संपादक। तो हिंदू, तो हिंदू के संपादक जो हैं जी सुब्रमण्यम अय्यर, सुधारक समाचार पत्र के G K Gokhale, Voice of India Dadabhai Naoroji, Bengali तो इसके हैं S N Banerjee, Bombay Chronicle तो इसके हैं फिरोज शाह मेहता, कॉमनवेल तो इसके हैं एनी बेसेंट, लीडर तो इसके संपादक मदन मोहन मालवीय हैं, सर्चलाइट के संपादक डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा हैं, ठीक है। हम्म। इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट के जो हैं मोतीलाल नेहरू हैं, जस्टिस के संपादक T S T M Nair हैं, ठीक है। अब सही सुमेलित है, एक तरफ सूची फर्स्ट सेकंड अब्दुल कलाम आज़ाद तो इससे संबंधित है, इन्होंने प्रकाशन किया अल हिलाल का, Firoz Shah Mehta, Bombay Chronicle, Annie Besant, New India, Mahatma Gandhi, Young India और लोकमान्य तिलक ने जो है केसरी का प्रकाशन किया समाचार पत्र का, ठीक है। आगे देखते हैं, कौमी आवाज़ पत्र का आरंभ किया था तो जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक। अब सही सुमेलित है नवजीवन तो एम के गांधी के द्वारा प्रकाशन किया गया, स्वराज्य का प्रकाशन टी प्रकाशम के द्वारा, प्रभात का एन सी केलकर और कौमी आवाज़ का प्रकाशन जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया। अब सही सुमेलित फिर देखते हैं, महात्मा गांधी, यंग इंडिया, बाल गंगाधर तिलक, केसरी, ठीक है, हाँ, एनी बेसेंट के द्वारा कॉमनवेल पत्र का प्रकाशन किया गया, बी आर अंबेडकर के द्वारा मूक नायक, ठीक है, एनी बेसेंट के द्वारा न्यू इंडिया और दादा भाई नौरोजी के द्वारा रास्त गुफ्तार, ठीक है, तो ये पत्रिका जो है प्रकाशन किया गया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, हम्म, एनी बेसेंट द्वारा निकाले जाने वाले दो समाचार पत्र थे, तो एक का नाम था कॉमनवेल और दूसरे का नाम था न्यू इंडिया। सही सुमेलित है तो बिपिन चंद्रपाल, तो इनके द्वारा न्यू इंडिया का प्रकाशन किया गया, अरविंद घोष के द्वारा वंदे मातरम का, ब्रह्म बांधव उपाध्याय के द्वारा जो है संध्या का, मोहम्मद अली के द्वारा कामरेड का। सही सुमेलित है तो एफ ए डांगे, तो इनके द्वारा द सोशलिस्ट का प्रकाशन किया गया, ठीक है। हम्म। और जो मुफर अहमद हैं तो मुजफ्फर अहमद हैं, तो इनके द्वारा नवयुग का प्रशासन प्रकाशन किया गया। नवयुग पत्रिका का प्रकाशन जो है मुजफ्फर अहमद के द्वारा किया गया, ये वेरी इंपॉर्टेंट ये भी है। हाँ, गुलाम हुसैन के द्वारा जो है इनकलाब पत्रिका का प्रकाशन किया गया है, गुलाम हुसैन, इनका इनकलाब। हाँ, एम सिंगरवेलू, तो इन्होंने जो है लेबर किसान गजट का प्रकाशन किया, ठीक है। अब हम देखते हैं सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन जो हुए थे, इसके बारे में देखते हैं। तो 19वीं शताब्दी के धर्म एवं समाज सुधार आंदोलनों ने जनसंख्या के जिस वर्ग को मुख्यतः आकर्षित किया हुआ है तो बुद्धिजीवी, बुद्धिजीवी, नगरीय उच्च जातियां और उदार रजवाड़े, ठीक है। हम्म। अब कथन और कारण हैं, इससे संबंधित क्वेश्चन है, तो देखते हैं कथन ये, 19वीं सदी के सामाजिक धार्मिक आंदोलनों के कारण भारत आधुनिकी, भारत का जो है आधुनिकीकरण हुआ, ठीक है। तो ये सही है बिल्कुल, क्योंकि 19वीं सदी के दौरान जो है जब सामाजिक धार्मिक आंदोलन होना शुरू हुआ तो उसी समय जो है भारत में आधुनिकीकरण हुआ। सामाजिक धार्मिक आंदोलन मतलब ये हुआ कि जैसे सती प्रथा, सती प्रथा समाप्त किया गया, विधवा पुनर्विवाह जो है लागू किया गया, ठीक है, महिलाओं के लिए शिक्षा प्रारंभ किया गया, मतलब धर्म में सामाजिक धार्मिक सुधार आरंभ हुआ। तो इससे क्या हुआ, नवीकरण, नवीनीय आधुनिकीकरण या मॉडर्नाइजेशन की तरफ धीरे धीरे बढ़ने लगे, ठीक है। अब कारण आर देखते हैं। सामाजिक धार्मिक आंदोलन के मूल में बुद्धिवाद, वैज्ञानिक दृष्टिकोण तथा अन्य ऐसे विचार थे जो आधुनिकता के आधार पर माने जाते थे, ठीक है। तो वही चीज़ है, जैसे बुद्धिवाद हुआ, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मतलब सोचने की क्षमता बढ़ने लगी लोगों की, ठीक है, और वो सही गलत का निर्णय लेने लगे। तभी तो सती प्रथा, विधवा पुनर्विवाह, महिलाओं को शिक्षा, ये सब कुरीतियाँ जो है धीरे धीरे समाप्त होने लगी और समाज जो है हमारा विकास की तरफ बढ़ने लगा, ठीक है। तो इसीलिए दोनों सही है, ए आर दोनों सही हैं और ये सही की व्याख्या करता है, ठीक है। आर ये जो है सही व्याख्या आर है, ठीक है। हम्म। आगे देखते हैं। कुलीन, कुलीन जमींदार, नवीन धनवान व्यापारी, शिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग तथा शिक्षित मुसलमान में से वह वर्ग जिसे सर्वप्रथम पश्चिमी सभ्यता ने प्रभावित किया, तो हिंदू, शिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग। भारतीय जागृति का जनक कहलाता है तो राजा राम मोहन राय। भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है राजा राम मोहन राय को। भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर माना जाता है तो राजा राम मोहन राय को, ठीक है। हम्म। हाँ, अब नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर माना जाता है तो राजा राम मोहन राय को। भारत का प्रथम आधुनिक पुरुष माना जाता है तो राजा राम मोहन राय को। राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित प्रथम संस्था थी तो इसका नाम था आत्मीय सभा, ठीक है। राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना किया गया तो 1828 में। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी तो अकबर सेकंड ने दिया था, ठीक है। राजा राम मोहन राय की समाधि स्थल है ब्रिस्टल इंग्लैंड में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। हम्म। हाँ, next, Calcutta, Calcutta Unitarian committee, tabernacle of new dispen dispensation तथा इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन में से केशव चंद्र सेन का संबंध है तो है tabernacle of new dispensation of dispensation तथा इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना से इनका संबंध, ठीक। भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक केशव चंद्र सेन। ब्रह्म समाज का सिद्धांत आधारित है एकेश्वरवाद पर है, एक एक देववाद है, ठीक है। इसे बोलेंगे एकेश्वरवाद या एक देववाद भी बोलते हैं। मतलब, मतलब ये कहते हैं कि जो भगवान है, देवता है, तो वो एक हैं, ना कि भिन्न भिन्न है। तो ये ब्रह्म समाज का सिद्धांत है, ठीक है। बाल विवाह, सती प्रथा, पश्चात शिक्षा तथा मूर्ति पूजा में से वह जिसका विरोध राजा राम मोहन राय ने नहीं किया था तो ये था पश्चात शिक्षा, ठीक है। पश्चात शिक्षा जो है तो इसका विरोध जो है राजा राम मोहन राय ने नहीं किया। और बाल विवाह जो होता था तो इसको भी राजा राम मोहन राजा राम मोहन राय ने कहा कि नहीं, बाल विवाह नहीं होना चाहिए, सती प्रथा नहीं होना चाहिए, ठीक है। मूर्ति पूजा, ठीक है, इसका भी विरोध उन्होंने किया था, ठीक है। लेकिन जो पश्चात शिक्षा था इसका इन्होंने विरोध नहीं किया था, ठीक है। हाँ, तो ब्रह्म समाज के बारे में सही कथन है, ठीक है। देखते हैं इसको ब्रह्म समाज के बारे में। तो इसने मूर्ति पूजा का विरोध किया। ब्रह्म समाज के बारे में सही कथन है। तो ब्रह्म समाज जो है इसने मूर्ति पूजा का जो है विरोध किया। धार्मिक ग्रंथों की व्याख्या के लिए इसने पुरोहित वर्ग को अस्वीकारा, ठीक है। उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि थे तो स्वामी विवेकानंद थे। विवेकानंद ने शिकागो में आयोजित parliament of world's religions, parliaments of world's religion में भाग लिया तो अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में। प्रख्यात समाज सुधारक जिसने ज्ञान योग, कर्म योग और राजयोग नामक पुस्तकें लिखी तो उनका नाम है स्वामी विवेकानंद, ठीक है। आगे देखते हैं। हम्म। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किया गया स्वामी विवेकानंद ने किया, ठीक है। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण, रामकृष्ण मिशन की स्थापना की तो अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में। शारदा मणि थी तो राजा रामकृष्ण परमहंस की पत्नी थी। दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित किया गया तो आर्य समाज का। आर्य समाज की स्थापना का वर्ष अठारह सौ पचहत्तर है। वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय जो है स्वामी दयानंद सरस्वती को जाता है। वेदों की ओर चलो कहा किसने कहा? तो ये दयानंद सरस्वती ने कहा। भारत का मार्टिन लूथर कहलाते हैं तो स्वामी दयानंद सरस्वती। सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया है स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा जो है सत्यार्थ, सत्यार्थ प्रकाश की रचना किया गया। सत्यार्थ प्रकाश पवित्र पुस्तक है तो आर्य समाज की है। शुद्धि आंदोलन का समर्थन किसके द्वारा किया गया था? तो आर्य समाज के द्वारा किया गया था। अच्छा शासन स्वशासन का स्थानापन्न नहीं है कहा था तो किसने कहा था? स्वामी दयानंद ने कहा। वह व्यक्ति जिसने सर्वप्रथम स्वराज्य शब्द का प्रयोग किया और हिंदी को राष्ट्रभाषा माना तो स्वामी दयानंद थे, ठीक है। आगे देखते हैं। तुलसीदास, तुलसीदास राजा राम मोहन रॉय, स्वामी विवेकानंद तथा दयानंद सरस्वती का सही कालक्रम है। तो सबसे पहले तुलसीदास आएंगे, फिर राजा राम मोहन राय आएंगे, फिर दयानंद सरस्वती आएंगे, फिर स्वामी विवेकानंद आएंगे, ठीक है। और स्वामी विवेकानंद ने जो है अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में जो है शिकागो में जो है धर्म भाषण दिए थे, ठीक है। महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की स्थापना की थी तो आत्माराम पांडुरंग ने दिया था। महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज का मुख्य संचालक था तो एम जी रानाडे, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट देखते हैं। हाँ, देव समाज के संस्थापक थे तो शिव नारायण अग्निहोत्री थे। अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में सत्यशोधक समाज की स्थापना किया तो ज्योतिबा फूले ने किया। गुलामगिरी के लेखक थे तो ज्योतिबा फूले थे। पिछड़े वर्गों का उत्थान मुख्य कार्यक्रम था तो सत्यशोधक समाज का था। सत्यशोधक समाज ने संगठित किया तो महाराष्ट्र में एक जाति विरोधी आंदोलन, वह बंगाली नेता जिसने सामाजिक धार्मिक सुधारों का विरोध किया और रूढ़िवादिता का समर्थन किया तो इनका नाम है राधाकांत देव, ठीक है। हाँ, राधाकांत देव था, ठीक। अब आगे फिर देखते हैं। हम्म, राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक थे तो इनका नाम है शिवदयाल साहब। महाराष्ट्र का वह सुधारक जिसे लोकहितवादी कहा जाता है तो इनका नाम है गोपाल हरि देशमुख। महाराष्ट्र में विधवा पुनर्विवाह हेतु अभियान का नेतृत्व किया तो विष्णु परशुराम पंडित ने। उन्नीसवीं सदी के महानतम फारसी समाज सुधारक थे तो इनका नाम है बहराम बहराम जी एम मालाबाड़ी, ठीक है। द या the age of consent act पारित हुआ तो अठारह सौ इक्यानवे में पारित हुआ, ठीक है। नेक्स्ट, हम्म। उसका प्रधान संबल था सामाजिक और धार्मिक सुधार। उसने सामाजिक बुराइयों के निराकरण के लिए विधान निर्माण का सहारा लिया और बाल विवाह, पर्दा प्रथा के उन्मूलन उन्मूलन के लिए अविराम परिश्रम किया। सामाजिक समस्याओं पर राष्ट्रीय स्तर पर विचार विमर्श को प्रोत्साहित करने हेतु उसने भारतीय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन का उद्घाटन किया, जिसके अधिवेशन बहुत वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ साथ होते रहे। इस उदाहरण में संकेतित व्यक्ति हैं तो इनका नाम है महादेव गोविंद रानाडे, ठीक है। हम्म। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के समय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस का गठन किया गया। इसके गठन के लिए उत्तरदायी थे तो कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अपने कार्यक्रम में सामाजिक सुधारों को नहीं रखना चाहती थी, इसीलिए प्रस्तुत उद्देश्य के लिए उसने अलग से संगठन बनाने का सुझाव दिया। सही कथन है। अब आगे देखते हैं इसमें सही कथन में क्या है। केशव चंद्र सेन के नेतृत्व में ब्रह्म समाज ने नारी शिक्षा के लिए आंदोलन चलाया। विनोबा भावे ने शरणार्थियों में काम करने के लिए सर्वोदय समाज की स्थापना की, ठीक है। अठारह सौ छप्पन में पारित कानून पारित अठारह सौ छप्पन में कानून पारित हुए वह है तो धार्मिक असुविधा कानून तथा हिंदू विधवा पुनर्विवाह कानून, ठीक है। पश्चिम भारत के डी के कानवे का नाम जिस संदर्भ में आता है वह है स्त्री शिक्षा और विधवा पुनर्विवाह, ठीक। आगे देखते हैं। हम्म। वह व्यक्ति जिसने विधवा पुनर्विवाह के लिए संघर्ष किया और उसे कानूनी रूप से वैध बनाने में सफलता प्राप्त किया, उनका नाम है ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ठीक। आगे देखते हैं फिर। हम्म। सही कथन है। अठारह सौ उनतीस में विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा कानून द्वारा अपराध घोषित कर दिया, ठीक है, ठीक। हाँ, अठारह सौ छप्पन में सरकार ने कानून बनाया जिसके अनुसार हिंदू विधवाएं पुनर्विवाह कर सकती हैं। अठारह सौ पच अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा आर्य समाज की स्थापना किए गए। तो ये सभी कथन सही हैं, ठीक है, और बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। अठारह सौ तिरालीस का एक्ट फिफ्थ मतलब एक्ट फाइव में गैर कानूनी बना दिया गया किसको? गुलामी या दासता को, ठीक है। अठारह सौ बहत्तर में नेटिव मैरिज एक्ट को पारित कराने का महत्वपूर्ण भूमिका निभाई तो किसने? केशव चंद्र सेन ने, ठीक है। हम्म। बाल विवाह को नियंत्रित करने के उद्देश्य से नियंत्रित करने हेतु अठारह सौ बहत्तर में सिविल मैरिज एक्ट ने लड़कियों के विवाह की न्यूनतम आयु निर्धारित की कितना? चौदह वर्ष, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आएगा कितना वर्ष है, ठीक है। अठारह सौ तिरपन में जन्मे ये पश्चिमी भारत के फारसी थे। ये इंडियन स्पेक्टेटर तथा वॉइस ऑफ इंडिया के संपादक थे। ये एक समाज सुधारक थे और सम्मति आयु अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे के पक्ष में प्रमुख संघर्षकर्ता थे। इन तथ्यों से संबंधित है तो कौन संबंधित है? बी एम बी एम मालाबारी, ठीक है। शारदा अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों और लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु निर्धारित किया गया था। तो चौदह वर्ष जो है ये लड़कियों के लिए और अठारह वर्ष जो है लड़कों के लिए, ठीक है। शारदा एक्ट का संबंध है बाल विवाह प्रतिबंध से है, ठीक है। आगे देखते हैं फिर। हम्म। थियोसोफिकल थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किया गया तो मैडम एच पी ब्ला ब्लास्टीवेस्की ने किया, ठीक है। भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी की सफलता मुख्यतया थी तो एनी बेसेंट के कारण। अब सही सुमेलित है तो डॉक्टर राजा रोहन डॉक्टर हाँ राजा राम मोहन राय जो हैं ब्रह्म समाज से इनका संबंध था। स्वामी विवेकानंद ने जो है आर्य समाज की स्थापना की। स्वामी विवेकानंद जो है रामकृष्ण परमहंस मिशन रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। महादेव गोविंद रानाडे ने जो है प्रार्थना समाज का स्थापना किया, ठीक है। हम्म। अब सही सुमेलित है, ठीक है। तो थियोसोफिकल सोसाइटी एनी बेसेंट, प्रार्थना प्रार्थना समाज की स्थापना जो है डॉक्टर आत्मारंग आत्माराम पांडुरंग ने किया। आत्मीय सभा इसके संस्थापक जो थे राजा राम मोहन राय थे। भारतीय ब्रह्म समाज तो केशव चंद्र सेन के द्वारा स्थापित किया गया और राधा स्वामी सत्संग जो है तुलसी राम के द्वारा, ठीक है। अब सही सुमेलित फिर, हाँ तो ब्रह्म समाज का संबंध, ब्रह्म समाज जो है कलकत्ता में, मानव धर्म सभा जो है सूरत में स्थापित किया गया, आर्य समाज जो है बम्बई में स्थापित किया गया, नदवा उल उलमा और इसका स्थापना जो है लखनऊ में किया गया, ठीक है। हम्म। हम्म। अब आगे देखते हैं सही सुमेलित है तो सत्य सत्य शोधक समाज की स्थापना जो है ज्योतिबा फूले ने, मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल तो कॉलेज अलीगढ़ तो इसकी स्थापना सर सैयद अहमद खान के द्वारा, तत्वबोधिनी सभा जो है इसकी स्थापना जो है देवेंद्र नाथ टैगोर के द्वारा, the servant of Indian society और इसके संस्थापक जो थे गोपाल कृष्ण गोखले थे, वेरी इंपॉर्टेंट है। हाँ, M C Setalvad, B N Rao तथा अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर प्रख्यात सदस्य तो सर्वेंट ऑफ इंडियन सोसाइटी के, ठीक है। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा किया गया? तो गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा। बहुजन समाज के संस्थापक कौन थे? तो मुकुंद राव पाटिल। नडारों द्वारा मंदिरों में प्रवेश के अधिकार की मांग की प्रस्तुति के कारण 1899 में भयंकर दंगे हुए, तो ये हुए तुरनेन तिरुनेली, तिरुनेलवेली में, ठीक है। ये हम्म। यदि भगवान अस्पृश्यता को सहन करते हैं तो मैं उन्हें कभी भगवान नहीं मानूंगा, किसने कहा? तो बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। ये याद रखना जरूरी है, ऐसा ना हो कहीं भीमराव अंबेडकर के चक्कर में क्वेश्चन गलत कर दिया जाए, ठीक है, गलत करते हैं, ठीक है, तो ये ध्यान देना। हाँ, सही सुमेलित है, ठीक है। अब सही सुमेलित देखते हैं। हम्म, सूची फर्स्ट सेकंड, ठीक। अब राजा राम मोहन राय तो यह कहा कि हिंदू धर्म का शुद्धतम रूप उपनिषदों में निहित है, ठीक है। केशव चंद्र सेन तो यह कहा कि ब्रह्मवाद को विश्व धर्म बनाना चाहिए, ठीक है। हम्म। स्वामी दयानंद सरस्वती तो हिंदू धर्म की पहचान वेदों में स्थापित धर्म से ही, संस्थापित धर्म से की, ठीक। रामकृष्ण परमहंस इस पर जोर दिया कि ईश्वर तक पहुंचने के कई मार्ग हो सकती हैं, ठीक। अब समाज सुधार जो संस्कृत भाषा में प्रवीणता के कारण जाने जाते हैं तो दयानंद सरस्वती, ईश्वर चंद्र विद्यासागर और राजा राममोहन राय। अब सही कथन है, ठीक है, इसको देखते हैं। तो ब्रह्म समाज एकेश्वरवाद का समर्थक करता था। आर्य समाज ने शिक्षा के विकास में योगदान दिया। रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की, ठीक। भारत में नारी आंदोलन प्रारंभ हुआ तो ज्योतिबा फूले की प्रेरणा से। ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन और आर्य समाज में समानता थी, ठीक है। तीनों ही राजनीतिक उद्देश्य के लिए नहीं बने, लेकिन तीनों ने ही देशभक्ति की भावना के विकास में सहायता दी, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। हम्म, अब सही कथन है। डॉक्टर एनी बेसेंट थियोसल, थियोसोफिस्ट थी। थियोसॉफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय मद्रास में है। स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की, तो ये सही है, ठीक है। हाँ, दार उल उलूम के स्थापना की तो किसने किया? मौलाना हुसैन अहमद ने किया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। हम्म, हाँ, देवबंद आंदोलन यूपी, और यूपी को पहले संयुक्त प्रांत बोलते थे, आरंभ हुआ था तो अठारह सौ छियासठ ईस्वी में। 1924 का बंगाल का तारकेश्वर आंदोलन विरुद्ध था, ठीक है, तो मंदिरों में भ्रष्ट, मंदिरों में भ्रष्टाचार का, ठीक है। हाली पद्धति संबंधित है तो बंधुआ मजदूरी से, ठीक है। Thank you. Channel को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए, ठीक है।